मैंने जो गेट एक्जाम लिखा था उसके थ्रूही मुझे भाबा आटॉमिक रीसर सेंटर में क्लास वन ऑफिसर के उपरचुनिटी मिली है जो भी हमें एक्जाम देने जा रहे हैं उसकी जरूरत को समझनी होती है सारे एक्जाम एक जैसे नहीं होते हैं कुछ एक्जाम की नीड अलग होती है कुछ एक्जाम को प्रिपैर करने के लिए ज़्यादा मेषनत करना पड़ता है काफी बार ऐसा होता है कि अच्छे शिक्षक के पढ़ने के बाद भी बच्चे नहीं निकाल पाते है तो अच्छे सिख्षक का होना गारेंटी तो नहीं देता है क्योंकि खुद की मेहनत भी उतने ही इंपोर्टेंज रखती है जितना की एक अच्छा सिख्षक रहता है जाए कि मैं जमुई जैसे छोटे जगास हूँ तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ अगर वो करने की चाहर रखते हैं तो उनमें काबिलियत खुदबख खुद आ जाती है जो शोर मचाते हैं भीड में उपस भीड का हिस्ता बन कर रह जाते ही जिन्दगी में सफलता तो उन्हें मिलती है जो खामस होकर काम कर जाते ही कि आज सफलता का डंका शोर मचा रही है आज ये कर दिखाया है इसे हकीकत में बदला है जमुई जिला के एक छोड़े से प्रका गिधौर के कोर्वा ग्राम पंचातर अंतरगत खड़ हुआ के आमन राजने जियां और ये शोर ना सिर्फ जमुई में बलकि बार्क यानिक भा क्या है उनके जंदगी का और लक्ष और साथी साथ किस तरह से उन्हें प्रयास किया और क्या संदेज दिना चाते हैं तमाम जमुई के स्ट्वेंट्स से आईगे मिलवाते हैं सीधे रूगरू करवाते हैं अमन राज से अमारे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पर लहीं बताया हैं अमनराज इतनी बड़ी उपलपदी कैसे लग नगा आपको सबी को सबसे पहले बहुत-बहुत नमश्कार इतनी बड़ी उपलपदी के बाद मुझे बहुत गर्फ महसूस हो रहा है और जो भी मेरे परिवार जन हैं जो भी मेरे गाववाले हैं उनको खुछ देखकर मुझे एक काफी साटिस्फाक्शन हुआ 12 तक सेंड माइकल्स हाइज स्कूल पटना से किया है और वो एक्षिली बिहार जारकन का बेस्ट स्कूल है तो स्कूल का काफी बड़ा योगदान रहा है आज मैं जो कुछ भी हो मुझे वो बनाने में तो ऐसा कहा जाता है कि जो हमारे सिक्षक होते हैं उनका सबसे बड़ा भ आपके जीवन का जो लक्ष था वो किस तरह से क्या वही लक्ष आभी भी आप हासिल कर पाएं या पिर किस तरह से आपके जंदगी के रफ़तार आगे के उर्दवरी जी मेरा बच्पन से ही एक लक्ष था कि मुझे बहुत अच्छा इंजीनियर बनना है मैं हमेशा ही जितन मुझे मन करता था कि एक दिन में भी ये सब दइजाइन करना चाहता है तो मेरी इशा रही है कि मं बहुत अच्छा इंजीनियर बनों हमेशा ही मैं चाहता था और मैंने उसी रास्ते पर अपना कदम रखा और इसलिए मैंने आयाइटे जेई की तयारी करी और उसके बाद मै आई आई टी गुहार्टी में सिविल इंजियरिंग के ब्रांच में अडमिशन ले पाया था तो एक तरह से मेरा जो सपना था उसी के ओर में बढ़ता चला गया और आज मैं यहां पर हो तो आई आई टी आपने किया और निश्यतार पर बहुत बड़ी सफ़ता वहां भी अरजित की लेकिन फिर आई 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 टी के बाद फिर अचानक से आपका जो जिंदगी थी आपको कहीं और लेकर गई आई आई टी से भाबा अटॉमिक रिसर्स सेंटर तक जाने का जो सफ़र है वो थोड़ा सा हमारी चैनल के मादन से लोगों को बताएं तो आजकल जो आई टी में पढ़ाई हो रही है दो तरह के नौकरियों के तरफ लोग जाते हैं एक आई टी सेक्टर के तरफ लोग जाते हैं और एक चाहते हैं कि वो अपने जो इंजीनियरिंग है उसी में अपना करियर बना है तो मेरा जो इंट्रेस्ट था वो इंजीनिय जैसे ONGC, इंडिया नॉयल, और कुछ गवर्मेंट और्गनाइजेशन जैसे भाबा अटॉमिक रीसर्स सेंटर, DRDO, यह जभी उसी एक्जाम से नौकरी के लिए नोटिफिकेशन निकालती है, तो मैंने जो गेट एक्जाम लिखा था, उसके थूही मुझे भाबा अटॉमिक मैं आपसे जानना चाहूंगा, कि निश्य तोर पे कई जो आभी परसुइंग स्टुएंट्स हैं, जो 11-12 कर रहे हैं, उनका कही न कहीं सपना होता है, इंजिनियरिंग करने का, तो और इंजिनिरिंग में भी पहला जो वह सपना देखते हैं, कि IIT मेरे से निकले, आप खु है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा, दूसरी चीज सिक्षक का काफी बड़ा रोल रहता है, सिक्षक हमें कैसा मिलता है, उस पर भी काफी कुछ निरभा करता है, और तीस्वी सबसे जरूरी चीज है कि जो भी हमें एक्जाम देने जा रहे हैं, उसकी जर अलग रहता है, तो उन दोनों का जो प्रिपरेशन लेवल है, उसमें काफी डिफरेंस रहता है, और यह चीज समझना सबसे बड़ी चीज होती है, तो अगर हम इस चीज को समझें, जिस पार्टन में पिछले साल के क्वेस्टन सा रहे हैं, उन सभी चीजों को समझेंगे, तो लक्ष को हासल करना बहुत आसाल हो जाता है, जो भी सामने अगर आप उस पे फोकस होके, डेलिकेटेड होके, अगर करते हैं, तो निशुतार के सबलदा मिलती है, अच्छा, अमन जी, मैं आपसे एक और सबाल करना चाहूंगा, कि IIT के पास बड़े प्रतिष्ठानों स सेंटर भार्क जिसको कहते हैं, उसे ही चुना, इसके पीछे क्या खास हो जाग सकती है, इसका जवाब बस यही है कि मुझे सिविल इंजिरिंग के तरफ ज़्यादा इंटरेस्ट था, कॉलेज में जो भी ओफर्स और कंपनी जा रहे थी, वो IT सेक्टर के तरफ ज़्यादा इंक्लाइंट थी, और उसी की सारी नौकरियां थी, तो मुझे उसमें नहीं जाना था, ये मुझे पता था, मुझे क्या करना था, ये चीज मैं पहले ही डिसाइड कर लिया था, तो मैंने गेट देने के बाद जो जो पुब्लिक, जो भी गवर्मेंट सेक्टर या पर पु निर्धारित होता है, वहाँ पर आप जा रहे हैं, एक छोटा सा एक इस्ट्वेंट को लेके, क्योंकि आपके जितने भी दर्शा के वो बिल्कुल यूथ हैं और यूथ में भी वो न्यू कमर जो इस्ट्वेंट से वो हैं, अमनरा जी बता हैं कि क्या IIT की परिक्षा के लि आजकल तो काफी online mediums भी आ गए हैं, अगर coaching करना ही हैं तो online mediums के थुरू अच्छे अच्छे सिक्षक मिल जाते हैं, शिक्षक का काफी बड़ा रोल रहता है, ये बात तो बिल्कुल सही है, कि अगर कोई घर में बिना सिक्षक के पढ़ता है, तो एक तरह से वो पीछे जा है उन बच्चों से जिनके बाद अच्छे सिक्षक हैं, परंतु काफी बार ऐसा होता है कि अच्छे सिक्षक के पढ़ने के बाद भी बच्चे नहीं निकाल पाते हैं, तो अच्छे सिक्षक का होना guarantee तो नहीं देता है, क्योंकि खुद की मेहनत भी उतनी importance रखती है जितना तक लेकर के आया है, और आजकल तो काफी online platform आ गया है, जिनमें की कम फीस में भी लोग इन्रॉल हो सकते हैं As a ITN or as a scientist, आप जमुई शहरवासियों को जमुई जैसे चोड़े सहर के बच्चों के students को या प्रे लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे? सबसे पहले उनको अपने mind को छोटा नहीं करना चाहिए, उन्हें यह नहीं सूचना चाहिए कि मैं जमुई जैसे चोटे जगह सहूं तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूं अगर वो करने की चाह रखते हैं तो उनमें काबिलियत खुद बखुद आ जाती है तो अगर वो अपने मन को छोटा करेंगे तो लक्ष उनका जो जहां वो पहुंचेंगे वो छोटी जगह ही रहेगी अगर उन्हें बड़ा जगह पहुंचना है तो अपने मन को बड़ा रखना पड़ेगा और खुद में भरोसा रखना पड़ेगा अमन राज ने जो हमसे बातें की अभी जो भी चीज़ें उन्होंने शेयर किया वह जरूर दिखाता है कि यह बच्पन से ठान लिये थी कि कुछ कर गुजरना है निशी तो पर कहते हैं कि जिन्दगी जीने के कोई ने कोई वज़ह जरूर होती है और वह वज़ह इनको आज अमन जी आपके बहुत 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 शुप कामने हमारे चैनल के मादम से और निशी तोर पर हमारे जमुई जिला के लिए आप एक जमुई के आनवान शान है माटी के लाल है अमन जी थैंकियो सो मच बहुत बहुत धन्यवाद